आप सभी का HOME SCIENCE CLASSES में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम होम साइंस का UGC NET Home Science paper two को सॉल्व करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। और ये 2016 का पेपर है, तो इसमें देखते हैं पेपर टू में पहला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, आईसीएमआर 2010 के अनुसार एक मध्यम श्रेणी पुरुष की थायमीन की प्रस्तावित पौष्टिक मात्रा है। तो एक जो मध्यम श्रेणी पुरुष है उसकी थायमीन की, अ, मात्रा कितनी होनी चाहिए? इन सारे ऑप्शंस में से आप देख कर बताइए। 1.2 मिलीग्राम प्रतिदिन की होनी चाहिए, या 1.4 मिलीग्राम प्रतिदिन, या फिर 1.1 मिलीग्राम प्रतिदिन, या 1.5 मिलीग्राम प्रतिदिन। तो इस टाइप के क्वेश्चंस यूजीसी नेट में बहुत सारे आते रहते हैं। कभी आयरन, थायमीन, ठीक है, और सारी मात्रा पूछी जाती है। तो देखिए जो इसका सही आंसर है वह है 1.4 मिलीग्राम प्रतिदिन की आवश्यकता होती है एक मध्यम पुरुष के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित अंडे की खराब होती हुई गुणवत्ता को दर्शाता है। तो अंडे की खराब गुणवत्ता को इनमें से कौन सा ऑप्शन दर्शाता है कि वो होगा तो अंडे की खराब गुणवत्ता, अ, दिखाई पड़ती है। तो देखिए अंडे का छिलका साबुत है, तो ये तो इस ऑप्शन कट गया क्योंकि ये खराब गुणवत्ता नहीं होती है। एयर सेल छोटा होना, जो अंडे की जो सेल्स होते हैं बहुत छोटे होते हैं, तो इससे पता नहीं चलेगा कि अंडे की गुणवत्ता कैसी है। तो ये भी ऑप्शन क्या हुआ, कट हो गया। अंडे की सफ़ेद, अ, सफ़ेदी की क्षारता बढ़ जाती है, तो अंडे की सफ़ेद क्षारता, अ, तो ये भी ऑप्शन गलत है। तो इसमें क्या ऑप्शन होगा जल्दी से बताइए। अ, मजबूत सेलें अंडे की जर्दी को मध्य से बनाए हुए रहते हैं, तो ये ऑप्शन आपका गलत है। तो इसका ऑप्शन सही क्या होगा, अ, ऑप्शन थर्ड, अंडे की सफ़ेदी की क्षारता बढ़ जाती है। तब ये क्या दिखाता है, अ, अंडे की खराब गुणवत्ता को दर्शाता है। जब क्षारता बढ़ेगी, जो वाइट, अ, जो भाग होता है उसकी क्षारता बढ़ती है, तो वो अंडे की गुणवत्ता को, खराब गुणवत्ता को दर्शाता है। तो इसमें ऑप्शन, अ, सही होगा थर्ड, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की बुफे सेवा नहीं है? तो बुफे सेवा आपको पढ़ाया गया है, फिंगर, फुल ट्रे में फॉर्क। तो इनमें से कौन सी ऐसी, अ, बुफे सेवा है जो नहीं है? नहीं है बताना है, इस पर फोकस करना, ठीक है। तो देखिए इनमें से जो है ना वो ट्रे में एक बुफे सेवा नहीं है, बाकी सारे इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा डिज़ाइन रिपीट नहीं है? तो इनमें से जो डिज़ाइन है जो रिपीट नहीं है वो इनमें से कौन सा? आधा गिरना या ड्रॉप गिरना, आय, आयना, ईट, अनुपात। इनमें से कौन सी ऐसी डिज़ाइन है जो रिपीट नहीं है? जो अनुपात है वो रिपीट नहीं है, बाकी सब रिपीट है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता तंतु की मुख्य विशेषता नहीं है? तो तंतु की मुख्य विशेषता नहीं है, इनमें से आपको बताना है। देखिए, दृढ़ता तो विशेषता होती है तंतु की, उसमें दृढ़ता होनी चाहिए, मजबूती होनी चाहिए, लचीलापन भी होना चाहिए, चिपकना भी होना चाहिए, लेकिन घनत्व इसमें इसकी विशेष विशेषता नहीं आती, ठीक है, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, फूल व्यवस्था से संबंधित शब्द को पहचानिए। जो फूल व्यवस्था होती है उससे रिलेटेड आपको शब्द पहचानना है। तो इनमें से ऐसा कौन सा है? देखिए, फेंग सुई, इंग यांग, अल्पना, तो ये सारे ऑप्शंस तो गलत है। इकेबाना फूल से संबंधित है, ये जापानी फूल से संबंधित है, ये जापानी में यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से किसने शिशु और उसकी देखभाल करने आ, करने वाले के संदर्भ में को समझाने के लिए आचार शास्त्रीय सिद्धांत जिसे इकोलॉजिकल थ्योरी का प्रयोग किया था, ठीक है, किसने किया था? तो जॉन बॉल्वी ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्व शिक्षा अभियान कब आरंभ हुआ था? ये आप लोग कमेंट करके बताइए। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर एट का इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? एट के आगे आप लोग क्वेश्चन नंबर वन आंसर या टू थ्री फोर जो भी आपको सही लगता है कमेंट करके आप लोगों को बताना है, ठीक है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, संप्रेषण मॉडल कौन कहता है, क्या कहता है, किस माध्यम के द्वारा, किसको और किस प्रभाव के, किस प्रभाव से के प्रतिपादक है। तो इसने जो संप्रेषण मॉडल, कम्युनिकेशन मॉडल जो है, ठीक है, वो किसने दिया है, आप लोगों को बताना है, जल्दी से बताइए। लासवेल ने बताया, ठीक है। तो आज के लिए इतने ही, नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, दसवां स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आज के लिए नौ क्वेश्चन हो गए, और जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए, ठीक है। Thank you for watching.